Hello friends, welcome to All India Guruji. दोस्तों, आज मैं आपको जनवरी महीने के most important national and international days के बारे में बताऊंगा। यह वीडियो स्टैटिक जनरल नॉलेज का पार्ट है। आज मैं आपको जो पढ़ाने वाला हूं यह लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाने वाले जनरल नॉलेज का इंपॉर्टेंट पार्ट है। हमेशा की तरह इस वीडियो में भी मैंने इमेजेस का सहारा लिया है, जिससे कि जो भी मैं आपको बताऊंगा वो आपको हमेशा याद रहे। उसके साथ ही मैं कुछ आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दूंगा उससे रिलेटेड। इस वीडियो लेक्चर के बाद मैं सभी मंथ के इंपॉर्टेंट डेज के लिए वीडियो बनाऊंगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि यह वीडियो देखने के बाद आपको कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आप आने वाले सभी वीडियो लेक्चर्स को देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। जनवरी, तो जनवरी में सबसे पहला जो दिन होगा वो चार जनवरी का, जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चार जनवरी का जो दिन है वो वर्ल्ड ब्रेल डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, मतलब विश्व ब्रेल दिवस। तो ये जो ब्रेल डे होता है वो लुइस ब्रेल जी जो थे उनके जन्मदिन के दिन इसको सेलिब्रेट किया जाता है। आपको लुइस ब्रेल के बारे में इंफॉर्मेशन दे दूं कि लुइस ब्रेल वो व्यक्ति थे जिन्होंने दृष्टिबाधित अर्थात अंधे लोग जो होते हैं उनके लिए ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था। ब्रेल लिपि दृष्टिबाधित लोगों को पढ़ने के साथ साथ लिखने में भी मदद करती है। ठीक है, तो मैं आपको इसकी एक इमेज दिखा देता हूँ। ये आप जो देख रहे हैं ये ब्रेल लिपि है। ठीक है, इसको उंगलियों की उंगलियों की सहायता से महसूस करके पढ़ा जाता है और समझा जाता है, और इस ब्रेल ब्रेल लिपि के द्वारा हम लिख के भी उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। लुइस ब्रेल जो थे उनका जन्म चार नवंबर अठारह सौ नौ को फ्रांस में हुआ था। और इसके इसके पीछे एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब ये जो खुद अंधे थे तब इन्होंने ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था। लुइस ब्रेल तीन वर्ष की उम्र में एक दुर्घटना में अंधे हो गए थे। उन्होंने इसके बाद कागज़ पर उभरे हुए बिंदुओं के आधार पर एक भाषा विकसित की जिसे महसूस किया जा सकता था, और कोई भी अंधा व्यक्ति जो दिखने में असमर्थ, जो कुछ देख नहीं सकता है, वो हर चीज़ को आप पढ़ भी सकता था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो दृष्टिबाधित लोग हैं उनके लिए ब्रेल लिपि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे लिए ये ज़रूरी है कि ये जो दिन होता है वर्ल्ड ब्रेल डे, ये चार जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। मैंने आपको इसलिए इतना एक्सप्लेन कर दिया इससे आप इसको कभी भूले ना। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नौ जनवरी। नौ जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो नौ जनवरी को मनाया जाता है। इसको एनआरआई डे भी बोलते हैं। एनआरआई मीन्स होता है नॉन रेसिडेंट इंडियन। ठीक है, तो नॉन रेसिडेंट इंडियन डे भी प्रवासी भारतीय दिवस को बोला जाता है। तो इसके पीछे इसके पीछे भी जो स्टोरी है वो ये है कि नौ जनवरी दो हज़ार पंद्रह को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे, इसलिए इस दिन को यादगार बनाने के लिए भारत सरकार ने नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाने की घोषणा की थी। और ये आप जो इमेज देख रहे हैं ये अभी रिसेंटली नौ जनवरी को बेंगलुरु में जो प्रवासी भारतीय सम्मेलन हुआ उसकी ये इमेज है। ठीक है, अभी दो हज़ार पंद्रह में गांधी जी ने भारत आने के सौ साल पूरे होने के अवसर पर प्रवासी भारतीय सम्मेलन गांधीनगर में आयोजित किया गया था। तो ये बात भी आप, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि सौ साल पूरे हुए तो पूरे हुए तो प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ सेलिब्रेट किया गया, तो वो किया गया था गांधीनगर में। और इसमें एक महत्वपूर्ण डिसीजन ये भी लिया गया था कि प्रवासी भारतीय सम्मेलन अब हर साल नहीं होगा, उसकी जगह ये साल, ये दो साल में एक बार होगा, ठीक है। और इस बार का जो सम्मेलन है वो 9 जनवरी 2017 को बेंगलुरु में हुआ और ये चौदहवां फोर्टीन सम्मेलन था, ठीक है। और इसमें एक महत्वपूर्ण बात और आपको बता दूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में पूछी भी जा सकती है अभी, वो ये है कि इसमें 30 प्रवासी भारतीयों को सम्मानित किया गया है, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण दो लोगों के नाम हैं जो कि एग्जाम में पूछे भी जा सकते हैं। वो पहले वो हैं पुर्तगाल के प्रधानमंत्री अंतोनियो लुइस सांतोस दा कोस्टा, ठीक है। पुर्तगाल के प्रधानमंत्री को भी इसमें अवार्ड दिया गया है, ठीक है, सम्मानित किया गया उनको। और भारतीय अमेरिकी राजनयिक निशा देसाई बिस्वाल को भी इसमें सम्मानित किया है। तो इन दोनों के नाम आप अच्छे से याद रखें, ये पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं 10 जनवरी। 10 जनवरी जो है वो वर्ल्ड हिंदी डे के रूप में, विश्व हिंदी दिवस के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। इसके लिए मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं जिसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज होते हैं, वो ये है कि ये दिया है वर्ल्ड हिंदी डे मतलब विश्व हिंदी दिवस, जो कि 10 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके, इसके साथ एक होता है नेशनल हिंदी डे, ठीक है ना, राष्ट्रीय हिंदी दिवस, ये 14 सितंबर को मनाया जाता है, ये आप याद रखें, है ना। क्वेश्चन में ये देखें कि पूछा गया है, यदि विश्व हिंदी दिवस पूछा गया है तो वो दस जनवरी दस जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, और यदि राष्ट्रीय हिंदी दिवस पूछा गया है तो वो 14 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। दुनिया में दूसरी सबसे ज़्यादा बोलने जाने वाली भाषा कौन सी है? वो हमारी हिंदी है, ठीक है। और फर्स्ट पोजीशन पे मैंडेरियन मैंडेरिन चाइनीज़ लैंग्वेज है, ठीक है। और हिंदी को आपके इस, इसके बारे में एक इम्पोर्टेंट फैक्ट और आपको बता दूं कि हिंदी जो है वो फिजी देश में भी इसको ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में स्वीकार कर लिया गया है। तो मतलब ये इंडिया में तो ऑफिशियल लैंग्वेज है और साथ में फिजी देश में भी ये ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में यूज़ की जाती है, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखते हैं 12 जनवरी, ये है नेशनल यूथ डे, ठीक है, राष्ट्रीय युवा दिवस। इसमें भी जैसे मैंने अभी पहले बताया कि विश्व हिंदी दिवस होता है और एक राष्ट्रीय हिंदी दिवस भी होता है, उसी तरीके से नेशनल यूथ डे मतलब राष्ट्रीय युवा दिवस और साथ में इंटरनेशनल यूथ डे मतलब कि विश्व युवा दिवस भी मनाया जाता है। तो जो नेशनल युवा दिवस होता है वो मनाया जाता है 12 जनवरी को, ठीक है। और जो इंटरनेशनल यूथ डे अर्थात विश्व युवा दिवस होता है वो 12 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद रखें और अच्छे से याद रखें कि नेशनल यूथ डे 12 जनवरी और इंटरनेशनल यूथ डे 12 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। इसके बारे में इंपॉर्टेंट ये है कि ये स्वामी विवेकानंद स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन पर मनाया जाता है और इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। तो अभी एक एग्जाम में रिसेंटली पूछा गया था, मुझे एक स्टूडेंट ने बताया था, तो ये पूछा गया था कि नेशनल यूथ डे जो है वो पहली बार कब सेलिब्रेट किया गया था, तो ये किया गया था उन्नीस सौ चौरासी में।
और इसे शुरू करने पर भारत सरकार का विचार था कि ऐसा अनुभव हुआ है कि स्वामी जी का दर्शन एवं स्वामी जी के जीवन तथा कार्य के पश्चात निहित उनका आदर्श यही भारतीय युवाओं के लिए प्रेरणा का बहुत बड़ा स्रोत हो सकता है। ठीक है, इस वाक्य के साथ ये वाला दिवस मनाना स्टार्ट किया गया था, नेशनल यूथ डे। ठीक है, अभी नेक्स्ट देखते हैं। पंद्रह जनवरी, पंद्रह जनवरी का जो दिन है वो इंडियन आर्मी डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, मतलब थल सेना दिवस। ठीक है, और ये जो सेलिब्रेट किया जाता है वो Amar Jawan Jyoti at India Gate at all army offices and headquarter. ठीक है, ये इंडिया गेट के पास भी सेलिब्रेट किया जाता है और जितने भी आर्मी के ऑफिसेज हैं और हेडक्वार्टर्स हैं वहाँ भी सम्मिलित यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। इसके पीछे कारण यह है कि यह दिन लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा के थल सेना के शीर्ष कमांडर मतलब कमांडर इन चीफ का पदभार ग्रहण करने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और ये लेफ्टिनेंट जनरल जो के एम करियप्पा थे ये बाद में फील्ड मार्शल भी बने। ठीक है, तो ये आपको इंपॉर्टेंट इसमें यह है कि जो इंडियन आर्मी डे है वो पंद्रह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है और कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है वो भी मैंने आपको बता दिया। ठीक है, और ये किस किसके उसमें सेलिब्रेट किया जाता है, ये के एम करियप्पा जो थे लेफ्टिनेंट जनरल, उन्होंने जब पहली बार कमांडर इन चीफ का पद पर आए थे उसके उपलक्ष्य में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, तेईस जनवरी, तेईस जनवरी का जो दिन है वो सुभाष चंद्र बोस बर्थ एनिवर्सरी, सुभाष चंद्र बोस का जो जन्म हुआ था उसकी एनिवर्सरी के रूप में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म जो है वो तेईस जनवरी को तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को कटक उड़ीसा डिवीजन में हुआ था, जो कि ब्रिटिश इंडिया में बंगाल प्रोविजंस का पार्ट था। ठीक है ना, ब्रिटिश इंडिया में इस बंगाल प्रोविजन जो होता था उसमें उड़ीसा डिवीजन में इनका जन्म हुआ था और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो अठारह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी, अड़तालीस साल की एज में। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यदि आप इन्फॉर्मेशन रखते हैं तो आपके लिए अच्छा है। ठीक है, अभी नेक्स्ट देखते हैं। चौबीस जनवरी national girl child day. चौबीस जनवरी का जो दिन है वो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मतलब कि राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। तो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे तो हमने देख लिया, इसके साथ एक और होता है वो है international day of the girl child मतलब अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। ये मनाया जाता है ग्यारह अक्टूबर को। ठीक है, ग्यारह अक्टूबर को ये मनाया जाता है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट है जानना कि ये तो नेशनल हमने देख लिया, वो तो चौबीस जनवरी को होता है। ठीक है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, और इंटरनेशनल जो होता है वो ग्यारह अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, अभी नेक्स्ट देखते हैं। पच्चीस जनवरी, पच्चीस जनवरी को नेशनल वोटर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, नेशनल वोटर्स डे ये बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा भी जा सकता है, तो इसको तो आप अच्छे से याद रखिए कि नेशनल वोटर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो किया जाता है पच्चीस जनवरी को। ठीक है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस, तो इसको आप अच्छे से याद कर सकते हैं। ठीक है, और इमेज में भी आप देख सकते हैं, तो इमेज के थ्रू भी आपको याद रहेगा। अभी नेक्स्ट देखते हैं।
ये भी 25 जनवरी, 25 जनवरी को दो चीज़ सेलिब्रेट किया था, एक तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस मतलब कि नेशनल वोटर्स डे, और दूसरा जो है वो इंडिया टूरिज्म डे मतलब कि राष्ट्रीय पर्यटन दिवस, ठीक है। आप ये जो टिकट देख रहे हैं ये राष्ट्रीय पर्यटन दिवस के उपलक्ष्य में ये टिकट बनाई गई थी, ठीक है। तो वर्ल्ड टूरिज्म डे, ये तो हमने देख लिया कि ये India to India tourism day है, ठीक है ना, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस जो कि 25 जनवरी को मनाया जाता है, ये तो इम्पोर्टेंट है ही। साथ में इंटरनेशनल टूरिज्म डे भी होता है, वर्ल्ड टूरिज्म डे, ये 27 सितंबर, ठीक है ना, 27 सितंबर को ये सेलिब्रेट किया जाता है। तो आपके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि जो राष्ट्रीय पर्यटन दिवस है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो किया जाता है 25 जनवरी को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 26 जनवरी, ये तो हम सबको पता है, 26 जनवरी को हम रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो इस दिन 1950 को भारत का संविधान लागू किया गया था, ये सब लोगों को, सब लोगों को पता और पता होना चाहिए, जिसको नहीं पता वो भी इसको अच्छे से याद रखे, ठीक है। तो 26 तारीख को हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि इसी दिन 1950 को भारत का संविधान लागू किया गया था। और 26 जनवरी को इसलिए हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं क्योंकि 1930 में इसी दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा की थी, ठीक है। इसलिए हम 26 जनवरी को मनाते हैं क्योंकि 26 जनवरी 1930 को क्या हुआ था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की घोषणा की थी। और इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि 2016 में इसके मुख्य अतिथि कौन थे। तो 2016 में फ्रांसिस ओलांद, ठीक है, जो कि फ्रांस के प्रेसिडेंट थे, ये मुख्य अतिथि थे। और 2017 इसमें जो अतिथि हैं वो है crown crown prince Mohammed Zayed Al Nahyan, ठीक है, जो कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स अबू धाबी वहाँ के, ठीक है, वहाँ के हैं। तो अभी नेक्स्ट देखते हैं 26 जनवरी, ठीक है, 26 जनवरी को एक और दिन मनाया जाता है, वो है इंटरनेशनल कस्टम्स डे, ठीक है, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है इंटरनेशनल कस्टम्स डे, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद रखना जरूरी है, ठीक है। तो 26 जनवरी को दो चीज़ होती हैं, एक तो गणतंत्र दिवस जो कि सबको पता है, और दूसरा इंटरनेशनल कस्टम्स डे मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस, ठीक है, इसको याद रखना जरूरी है। अभी नेक्स्ट देखते हैं 30 जनवरी, 30 जनवरी को भी हम दो, दो चीज़ सेलिब्रेट करते हैं। पहले मैं आपको फर्स्ट दिखा देता हूँ, वो है वर्ल्ड लेप्रोसी एरेडिकेशन डे, विश्व कुष्ठ कुष्ठ उन्मूलन दिवस। बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको याद होना ही चाहिए क्योंकि ये तो पूछा ही जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा और ब्रीफ में बता देता हूँ। तो ये वो है कि इस दिवस को मनाने का उद्देश्य कुष्ठ रोग से पीड़ित लोगों की सहायता तथा इस रोग से पीड़ित लोगों की देखभाल करने के लिए व्यक्तियों को प्रशिक्षित, प्रशिक्षित करने के बारे में जागरूकता पैदा करना है, ठीक है। और इस रोग के संक्रमण का कारण होता है रोगाणु या बैक्टीरिया, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि कुष्ठ रोग जो होता है उसके संक्रमण का कारण क्या होता है, वो होता है रोगाणु या बैक्टीरिया, जिसे हम क्या बोलते हैं, माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री। आप इसको याद कर लीजिए।
क्योंकि कभी यदि ये पूछा गया तो ये आपसे बनना चाहिए, नहीं तो नॉलेज तो आपको इस चीज़ में होना चाहिए कि जो कुष्ठ होता है उसके संक्रमण का कारण होता है रोगाणु या बैक्टीरिया, जिसे हम बोलते हैं माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री। यह संक्रमण रोगी की त्वचा को प्रभावित करता है, स्किन जो होती है ना उसको डैमेज करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये छूने से नहीं फैलता। आपको मैं इसके उपचार की भी एक चीज़ और बता देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा बस बताऊँगा कि इसके उपचार की एक मेथड होती है, उपचार की एक मेथड होती है जिसे हम बोलते हैं मल्टी ड्रग थेरेपी, ठीक है, वो इसके उपचार की मेथड होती है। अभी नेक्स्ट देखते हैं, तीस जनवरी को मार्टियर्स डे, ठीक है, शहीद दिवस मनाया जाता है। और ये शहीद दिवस जो है वो महात्मा गांधी की जो मृत्यु हुई थी, महात्मा गांधी जब शहीद हुए थे उसके उसमें ये शहीद दिवस जो है वो मनाया जाता है। तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को प्रार्थना सभा में जाते हुए नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मार दिए जाने के कारण गांधी जी की मृत्यु हो गई थी। और तब से उसके बाद से ही ये जो तीस जनवरी का दिन है ये मार्टियर्स डे के रूप में हम इसको मनाते हैं। तो ये थे ये थे पूरे जनवरी के मैंने आपको जो इम्पोर्टेंट इंटरनेशनल और नेशनल डे थे वो मैंने आपको बता दिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये थे जनवरी महीने के important national and international days. मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो लेक्चर बहुत पसंद आया होगा तथा आपको इसके लिए आपके लिए आपके लिए ये यूज़फुल भी रहा होगा। इस वीडियो को बताए गए दिनों के याद रखने के लिए आप वीडियो को बार बार देखें, जिससे पूरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से याद हो जाए। आपसे उम्मीद है कि यदि आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लगा होगा या आपके नॉलेज में थोड़ी भी वृद्धि हुई होगी तो आप वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको वीडियो लेक्चर के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। यदि आपके मन में कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू, जय हिंद।